आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
हेलो एवरीवन, इस क्वेश्चन में क्या है, write two distinct integers whose sum is equal to one of the integer. Okay, तो देखो इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है, इस क्वेश्चन में दिया गया है आपको कि if we take two distinct integers, okay, तो और उनका जो सम, जैसे हमने दो नंबर, दो Integers वैल्यू लेट कर लिया ए और बी, तो उन दोनों का जो सम होगा, सम मीन्स दोनों का जो एडिशन होगा वो बराबर होना चाहिए आइदर ए के, आइदर इक्वल टू ए और बी, मतलब या तो ए के इक्वल होना चाहिए या वो वैल्यू बी के इक्वल होनी चाहिए। ओके, तो देखो यहाँ पे अगर मैं दो नॉन जीरो नंबर ले लेता हूँ, नॉन जीरो मतलब उसमें जीरो इंक्लूड नहीं होगा, तो लेट कर लेता हूँ कि अगर लेट कर लिया कि मैंने वैल्यू ले ली टू और थ्री, अगर मैंने टू और थ्री ले लिया तो देखो इन दोनों को सम करो, सम मीन्स दोनों का एडिशन, तो अगर मैं टू प्लस थ्री करूँगा तो वैल्यू कितनी आएगी, फाइव। ओके, तो वैल्यू फाइव आ रही है, अब ये वैल्यू फाइव ना टू के इक्वल है ना थ्री के इक्वल है, तो ये तो हमारा आंसर नहीं होगा। ओके, सिमिलरली अगर मैं दो नेगेटिव नंबर भी ले लेता हूँ, that is minus two and minus three, तो इन दोनों का भी जो सम करेंगे, देखो माइनस टू माइनस थ्री का सम करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये तो माइनस टू ही रहेगा, प्लस इंटू माइनस क्या हो जाएगा माइनस, तो हो जाएगा माइनस थ्री। अब माइनस टू माइनस थ्री क्या होंगे, ऐड होंगे और साइन किसका आएगा, नेगेटिव का। तो देखो ये जो नेगेटिव फाइव है ये भी ना माइनस टू के इक्वल है ना थ्री के इक्वल है, तो ये दोनों केस ही पॉसिबल नहीं है। अब मैं क्या कर लेता हूँ, अब मैं लेट कर लेता हूँ, एक नॉन जीरो नंबर ले लेता हूँ। एक नॉन जीरो मतलब अगर मैंने एक नंबर ले लिया जीरो और दूसरा नंबर ले लिया मैंने फोर, ओके, तो अब देखो अब इन दोनों का एडिशन करो, तो इन दोनों का एडिशन करेंगे तो इन दोनों का अगर मैं सम करूंगा तो इन दोनों का सम क्या होगा, जीरो प्लस फोर, और जीरो प्लस फोर क्या होगा, वैल्यू फोर, और ये फोर वैल्यू जो है, ये फोर वैल्यू आपके इक्वल है one of the number, that is four के इक्वल है। तो ये हमारा फाइनल आंसर हो गया, that is if you take one zero and one non zero term then our answer will be sum of these two term will be equal to one of this its integer. Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।